Sarkari Aadmi यूट्यूब चैनल पर स्वागत है आपका। Government employees pensioner family pensioner से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, ताकि लेटेस्ट गवर्नमेंट अपडेट से हम आपको अवगत करा सकें। दोस्तों, वीडियो के थंबनेल में देख ही चुके होंगे आप, आज इस वीडियो के अंदर MSP यानी मिलिट्री सर्विस पे को लेकर हम महत्वपूर्ण जानकारी लेके आए हैं। जी हाँ दोस्तों, मिलिट्री सर्विस पे को लेकर आपने सोशल मीडिया पर काफ़ी तरह के मैसेज देखे होंगे। आज इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि आखिर MSP केस का अपडेट कहाँ तक आया है और क्या बात सत्य है। जी हाँ दोस्तों, इंडियन Exservicemen मूवमेंट के द्वारा, वॉइस ऑफ Exservicemen के द्वारा ये मैसेज शेयर किया गया है। जितने भी Exservicemen हैं, वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें, वीडियो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर लें ताकि वो भी इनके बारे में जान सके। चलिए दोस्तों, ज़्यादा वक्त ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज के हमारे वीडियो। देख पा रहे हैं आप यहाँ पर MSP केस को लेकर voice of Exservicemen movement के द्वारा ये साझी की गई है जानकारी। मिलिट्री सर्विस पे केस MSP के संबंध में कई असत्य अफवाहें सोशल मीडिया पर चल रही हैं। अब तो एरियर क्लेम करने के लिए एक फॉर्म भी सोशल मीडिया पर सर्कुलेट है। पूर्व सैनिक ऐसे किसी अफवाहों पर विश्वास ना करें। उन्होंने कहा कि संगठन की तरफ से सभी रैंक को एक दर से MSP देने के लिए दायर याचिका पर हाई कोर्ट में सुनवाई हुई थी। सरकार की तरफ से इस संबंध में एफिडेविट दायर किया गया, जो कि हमारे वकील को दो दिन पहले मिला था, जिस पर संगठन की तरफ से रिजॉइंडर दाखिल करने के लिए कोर्ट से दो हफ्ते का समय मांगा गया, लेकिन कोर्ट ने अगली तारीख जो है वो 6 अगस्त 2020 को मुकर्रर किया है। सरकार ने एफिडेविट में रीट के प्रत्येक बिंदु का जवाब देने के बजाय मामले को घुमाने का प्रयास किया है और पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट के एक फैसले की आड़ लेकर जवाब देने से बचने का प्रयास किया, जो कि हमारे पक्ष में ही जाएगा, क्योंकि सरकार के पास कहने के लिए अब कुछ नहीं है। जिस केस का हवाला सरकार दे रही है उसका तोड़ हमारे पास है। सरकार के जवाब एवं हमारे रीट को संगठन की वेबसाइट www.voiceofexserviceman.in पर लोड कर दिया जाएगा। उनका कहना ये मुद्दा बड़ा है क्योंकि इससे लाभान्वित सभी सेवारत और सेवानिवृत्त JCO, एनसीओ, OR एवं फैमिली पेंशन धारक हैं। अतः पूरी ताकत से संगठन को लड़ाई लड़नी है। सभी से आग्रह है कि संगठन को सहयोग करें और संगठन की वेबसाइट पर जाकर संगठन की सदस्यता अवश्य लें। तो यहाँ पर MSP के बारे में वॉइस जो हमारी web voice of Exservicemen society है, उनका कहना है कि अभी तक जो भी अफवाहें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है वो सभी असत्य हैं। MSP केस को लेकर जो अगली तारीख है वो 6 अगस्त 2020 कर दी गई है। 6 अगस्त 2020 को जो फैसला आएगा हम आपको नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से अवगत करा देंगे। तब तक के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।